स्वागत है आपके chemistry master के आज हम अपने protecting group के concept को आगे बढ़ाते हुए देखेंगे कि कार्बो ऑग्जलिक acids का protection कैसे किया जाता है तो सबसे पहले देखते हैं कि कार्बो ऑग्जलिक एसिट का protection क्यों जरू होती है तो फ्रेंड्स जब भी आप बात करेंगे protection की कि हम किसी भी functional group को क्यों protect करते हैं तो हमने पहले भी discuss किया है कि जहां कहीं भी क्यों स्लेक्टिविटी की प्रावलम आती है वहां पर हम क्या करते हैं कि अपने desire किसी group को या किसी functional group को protect करते हैं so that की जो दूसरा group present है या दूसरा functional group present है वह reaction कर जाए जब कभी भी आप बात करते हैं carboxylic acids की तो carboxylic acid में जो hydrogen होते हैं यानि कि जो उनका acetic hydrogen है वो किसी किसी reaction में जाके वो interfere करता है normal reactions को तो उससे chemo selective problems बढ़ जाती हैं तो उन chemo selective problem को कम करने के लिए या हटाने के लिए हमें carboxylic acids का protection करना ज़रूरी है और इसके अलावा अगर आप कहें कि हमें कोई specific reaction में carboxylic acid अगर reaction दे रहा है और हम चाहते हैं कि carboxylic acid reaction ना दे कोई और functional group reaction दे तो उस कारण से भी हम क्या कर सकते हैं अपने desired product को पाने के लिए या उसको obtained करने के लिए आप carboxylic acid का protection कर सकते हैं तो आईए देखते हैं कि carboxylic acid का protection कैसे किया जाता है तो carboxylic acid के protection करने के कई तरीके हैं तो normal जो तरीका वो होता है कि carboxylic acid को आप ester में change करें functional group modification या functional group interconversion की वज़े से functional group modification मतलब यह है कि आप एक functional group को उसको react करा के किसी दूसरे functional group में change करते हैं तो यहां carboxylic acid को आप ester में change करके उसके molecule की bulkiness को बढ़ा कर आप उसकी reactivity को कम कर देते हैं तो आप carboxylic acid को ester में कैसे बदल सकते हैं उसे कई तरीके हैं जैसे कि आप methyl ester में change कर लीजिए या acid को ethyle ester में change कर लीजिए और बहुत common है एक cellyle ester में भी आप उनको change कर सकते हैं लेकिन जब भी आप किसी acid को carboxylic acid को methyl या ethyl ester में change करते हैं वह easily ester में change हो जाते हैं लेकिन आप जब उनको deep protection करना चाहें methyl ester में change तो हम कर सकते हैं लेकिन उनके लिए आपको ध्यान रखना है कि आपको strong acid strong base की जरुबत पड़ेगी इसलिए क्या किया आता है tertiary butyl esters phenyl esters या फिर benzyl esters या फिर celyl esters में change करना बहुत असान रहता है क्योंकि जो आपके protective group है यानि कि आपको ester को वापस अगर acid बदलना है deprotection के through तो उन में बहुत easily यह हो जाता है तो ध्यान रखेगा कि methyl और ethyl esters के term का हम generally use कम करते हैं tertiary butyl ether, methyl esters या फिर benzyl esters या फिर celyl ester में acid को change करना जाता है better माना जाता है तो यह कुछ examples हैं जो हम अपने आने वाले videos में देखेंगे कैसे आप acid को different ester में change कर सकते हैं tertiary butyl ester का use हम करते हैं as a protecting group जिसकी वज़े से carboxylic acid को हम protect कर सकते हैं तो हमने यहाँ पर दिखाया हुआ है कि acid हमने लिया है और उसको हम एक protecting group के थुरूप यहाँ पर हमने PG लिखा है उस protecting group से हम करते हैं इसको protect करते हैं और जो PG है यहाँ पर यहाँ पर जुड़ा हुआ है वह आपका butyl है तो इस वज़े से हम इसके कह रहे हैं कि यह तर्शी बिटाइल एस्टर बन गया है किसी acid से तो यहाँ पीजी जो है यहाँ जो आपका प्रोट्रिक्टिंग ग्रूप उसका structure क्या होगा तो इसका structure कुछ इस तरह से होता है वह होने कि तू मिथाइल प्रोप वन इन का यूज़ करके हम इसके टिवे गनाला इसे में किने में तो देखतें कि आप यहाँ तो हमने यहाँ पर देखो कि यह आपका प्रोटेक्टिंग ग्रूप है इसको हम acid की प्रसेंश में reaction करते हैं तो ऐसे की प्रजिंश में प्राइक्षिप्र होती है तो incoming की तरफ होगा मिले चैनल क्रते लगाओ धींड्र की तरफ रहा है तो कि आपका ब्रिच लिएक चाहिए चाहिए न मिलेगा आपको 3 तो terminal carbon negative charge आएगा जो कि इस hydrogen के साथ जुड़के neutral हो जाएगा CS3 बन जाएगा और central carbon पर आपके पास carbogatine आज जाएगा अब यह carbogatine जो आपको बन रहा है यह आपके acid के साथ react करेगा अगर आप देखें acid में जो carbon carbon है इसमें जो oxygen है उसके loan pair of electron है जो कि वो easily donate कर सकता है इस carbogatine center पर यह electron deficient center है तो जैसे यह इसको electron donate करेगा तो oxygen और carbogatine जो center है जो आपका center carbon है इसके बीचे bond बन जाएगा और oxygen पर plus charge जाएगा अब किसी भी species पर plus charge stable नहीं है और वो भी किसी एक electronegative species पर plus charge तो बहुत यादा unstable होता है इस वज़े से क्या होगा कि जो आपका double bond है carbon double bond वो oxygen की तरफ break होगा और central carbon पर यहाँ पर plus charge आएगा और in turn जो OH का bond है वो oxygen की तरफ break हो जाएगा और इस oxygen पर negative charge आएगा तो इस तरह से मान सकते हैं तो तो आक्षियन और hydrogen की बाउन ब्रेक हुआ और सेम उसी टाइम पर आपका carbon carbon और जो oxygen पर प्लस चार्ज हो उसके बीचकी बाउन ब्रेक होगा और और oxygen पर negative charge आएगा और यहाँ पर जो आएगा इस और नेगेटिव आएगा तो इन दोने की बीच किया था है है आपको वापस मिल जाएगा और आपको तर्षी बिटाइल अरिस्टर से दिखा तो आप इसको किस्टर से वी डिखा सकते हैं तो आप में देखा कि कैसे आप प्रोचेक्शन कर सकते हैं में अर उन्हें पहले भी डिसकस्स किया हुआ, जब भी आप किसी Molekule को proton करते हैं and sitting carry-on करते हैं उसके बात आप को बहुत जिर्जा ज़ुरी ये भी है कि आप अपना molecule जो के प्रोटेक्ट किया आपने जरुक्षोन जो आपने प्रोटेक्ट किया है उसको डी प्रोटेक्ट भी करें तो यह आपका प्रोटेक्टे मॉलीक्यूल था जिसमें की टर्शी बुटायल एस्टर आपको मिला था तो डी प्रोटेक्शन के लिने के लिए फिर से आपको एसिट की जुबत पड़ेगी और जनरली हम माई इसकी वेज़ से हड्शियंट पर प्लस्ट आज जाएगा और अक्षियंट के बीचे आपका यहां पर बॉंड क्रियट हो जाएगा चैसा अगर आप देखें तो यहां पर कार्बनिल कार्बन जो है वो एलक्ट्रोन और जो आपका यहां पर आपक्रुशिंट जिस पर प्ल आपके पास एक ट्रस्री कार्बन है तो उस कार्बन और जो यह आपके आउक्षियन है उसके बीच का बॉंड ब्रेक होता है और इंटर्न क्या होता है आपका जो कार्बनल कार्बन और ऑक्षियन के बीचे बॉंड ब्रेक होगा साथ में तो उसकी वज़े से आपका जो बॉं हो जाएगो और आपका जो कामझिल वह आप एलकॉहल में हो जाएगा और साधे साथ के साथ एक हैड्रोजन होगा किसी एक पोजिशन पे याप में से किसी ऑग ही में कि क्योंकि आपने इस वस्ट मैं हैं लिया है कि है तो तो आपको वहाँ पर double bond मिल जाएगा और आपके पास ये दो molecule बन जाएगे तो आपने देखा है कि आपने कैसे acid की presence में आप जो ester है उसको वापस alcohol में change करके इसे कर सकते हैं तो फ्रेंड आप एक जांपल देखते हैं जिसमें हम देखेंगे कि कैसे acid को आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं इन प्रेजेंस ऑफ अदर फंक्शनल ग्रूप और कैसे आपने डिजाइड रेक्शन आप गेन कर सकते हो तो यहां पर आपको एक रेक्शन दिखाई कर साथ बोरें जन्री बी एस्टओं में नहीं मिलता है बीटी एच्टोच के फॉर्म में मिलता है और जनल्टी एचाफ के पर जेशन में यह रेक्शन होगी तो जब यह थीक्शन होती है तो जनली होता क्या है कि जो acid है वह ज्यादा रेक्टिव उता है एस गंपेर टू अ मैं इनकर माइट की तुलना में ऐसी ज्यादा रियक्टिव होता है वी एस तरी के लिए यह आपको जो एसीड होगा नॉर्मल कंडिशन में वह मैं के साथ रियक्शन ना करके वह आपके एसे जान करेगा और वह एलकोहॉल में उसे चेंज करेगा तो यह नौर्बल रियक्शन है लेकिन अगर आप चाहते हैं कि बीएस्टी की बिजिएंस पर एक्षिन एसिट के साथ ना हो और वह मैट के साथ हो और मैट के साथ रेक्षिन होगी तो वह आपको एमीन देगा यानिकि हमें फर्स्ट स्टेप ना हो यह करना है और आपका डियाइड प्रियक्षिन हो कि इस बीएंससे रिएट करेंगा तो देखते हैं कैसे यह होता है। तो हमने यहां पर देखा कि यहां का मόलेक्व्ल एक हो इसले और व्हें आपका है यहां फोर्टमोग यहां पे से करेंगा होगा संग मिटाइल कुश but अ चैंज कर देगा तो सबसे पहले आपका काम है कि तू मिथाइल प्रोब वन इन को उसके पर में चेंज करना तो जैसे कि हमने थो देखा था कि आपका तू मिथाइल प्रोप वन इन को अगर आप एस्ट के पिजिंश में रियक्शन कर आते हैं तो डवल बॉंड जो होगा वह तरब रहेकोगा जिसकी वज़ेसे टेविल कार्बन नेगेटिव चार्ज और белड़ाया है उसके साथ इस प्लस अध हो जाएगा और सेंट्रल कार्बन पर ज्वार शाड़ा में अब करेगा एक साथ है establishment यहां प्लस चार्ज दिखाया रखा यां फिर यहां पर करने determine फॉर्मेशन हुई है उसके साथ जैसे यह रेक्ट करेगा तो ऑक्षियन पर प्लस चार्ड जाएगा और एक दोनों के बीचे बॉंड बन जाएगा उसके बाद यह डवल बॉंड ब्रेक हुगा ऑक्षिन की तरफ जिसके वैसे ऑक्षियन पर नेगेटिव चार्ड आएगा औ इंटर्ण जो आपका ऊच का बॉंड ब्रेक हुगा ऑक्षिन की तरफ जहां पर जो आपका कार्विनल कार्बन है उस पर प्लस चार्ड आया था वह इस ऑक्षिन के साथ जुड़के आपको डवल बॉंड करके देगा कुछ इस तरह से तो यह आपने देखा कि कैसे आपने को रियट करने से रोका है और उसको चेंज कर दिया है एस्टर में अब एस्टर बनने की वज़े से जो इंकमिंग स्पीशीज होगा उसको यहां पर आके रियट करना थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि एक बलकी गुरूप आके एड हो गया है इसलिए अगर आप बियस के साथ ज्यादा होती है और एस्टर के साथ कम होती है यानि कि वह अमाइट करेगा और आमाइट को एमीन में चेंज कर देगा तो आपकी डिजाइड रियक्शन एक तरफ तो हो गई है लेकिन अब आपको अगला जो स्टेप करना वो यह है कि आपने जो यह प्रोटेक्टि हो जा के एस प्लस से एक रेक्ट करेंगे एस प्लस से जैसे यह होगा तो और ऑक्माइल आपको और ऒ। यह प्रोटेक्ट और जो और आपको यह हमें हो यहां चेंज हो जाएगा और जो पेटर्शी बुटेल गुरूप है जिस पर कार्बोगेटर मन जाता है किसी वी एक ट्रेमिलर कार्वन से आप हटा सकते हैं क्योंकि आपने एसीड यूज किया था आपको वापस भी मिलना ची क्योंकि हमने यहां कैटलिस की तरह यूज किया हुआ है तो जैसे अपने हैं तो वापस वह आपको वन टू मिठाइल प्रोप वन इन वापस दे देता है तो आपको जो डिजाइट प्रोड़क्ट था याने की मॉलिक्यूल में एमाइड रियक्ट कर जाए एमीन चेंज हो जाए और अपने ही फॉर्म मेर है वह आपने देख लिया कि कैसे मिलता है तो फ्र इसी तरह से हम अपने आने आले वीडियो में कुछ और प्रोटेक्टिंग ग्रूप को देखेंगे जो की एसिट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और आपके डिजाइट मॉलिक्यूल या डिजाइट रियक्शन को फॉलो करवा सकते हैं तो आपको हमारा ये वीडियो कैसे लगा